भय का भूत उसे अकसर समझाती थी कि शाम होने के बाद उस कुएं की तरफ कभी मत जाना वहां भूत रहता है मोहन अपनी दादी से पूछता कि आपको कैसे पता कि उस कुएं पर भूत रहता है तब उसकी दादी उसे यह किस्सा सुनाती थी कई साल पहले गाउं में रतिया नाम का एक लुहार रहता था वह था तो बड़ा साहसी और हिम्मत वाला पर उस भूत के आगे उसका क्या बस चलता आखिर भूत तो भूत होता है आदमी से कहीं ज्यादा ताकतवर और आदमी का दुश्मन वह भला आदमी को जान से मारे बिना कहां छोड़ता है एक दिन रतिया लुहार शाम को अपने दोस्तों के साथ बैठा था सभी दोस्त कुए वाले भूत के बारे में बाते कर रहे थे रतिया लुहार निडर और साहसी था उसने सब के सामने कह दिया कि वह भूत वूत से नहीं डरता वह रात को अकेला उस कुए पर जानी की हिम्मत रखता है फिर क्या था सब दोस्त एक साथ बोल उठे तो लगाओ शर्त रतिया लुहार ने कहा मैं शर्त लगाने के लिए तयार हूँ उसके दोस बोले रतिया तु उस कुए पर जा और उस पर खड़े जामुन के पेड से दस पत्ते तोड़ला हम तुम्हें एक पत्ते के लिए एक हजार रुपे देंगे अगर तुम पत्ते लाने में सफल रहे तो पूरे दस हजार रुपे कमा लोगे अपने दोस्तों से शर्ट लगा कर अपने पैरों से चल कर कुए पर पहुँच तो गया परंदू वापस नहीं लोटा सुभा गाओं वालों को उसकी लाश मिली बेचारे को भूत ने मार डाला यह किस्से को बार बार सुनकर मोहन के मन में दर बैट गया था इसी कारण वा कभी भूल कर भी शाम होने पर कुए की ओर नहीं जाता था मोहन का पिता प्रताप एक सैनिक था एक बार वा सेना से चुटी लेकर अपने गाओं में आया हुआ था एक शाम को उसने मोहन को बुलाया और कहा बेटा मोहन जरा कुए के पास वाले अपने चाचा के घर जाओ और उनसे थोड़ा मूली का बीज ले आओ मुझे कल सुबे ही खेत में मूली का बीज बोना है यह सुनते ही मोहन डर से कापने लगा प्रताप ने उससे डर का कारण पूछा तो उसने कुए के भूत वाला सारा किसा उन्हें सुना दिया प्रताप समझ गया कि बच्चे के मन में भूत का डर बैट गया है एक सैनिक भला डर को अपने परिवार में कैसे पन्हा दे सकता था उसने मन ही मन मोहन के दिल में बैठे डर को दूर करने का निश्चे किया रात के लगबग बारा बजे का समय था प्रताप ने मोहन को जगाया और बूला बेटा मोहन आओ मेरे साथ बाहर घूमने चलें प्रताप के इस प्रकार के व्यवार पर परिवार के सभी सदस से हैरत में पड़ गए प्रताप के पिता और उसकी मा ने कहा बेटा यह भी कोई घूमने का वक्त है भला आधी रात को कहा जाओगे मोहन बच्चा है इसे सोने क्यों नहीं देते प्रताप की पत्नी ने पूछा आखे रात को कहा गूमने जाएंगे प्रताप ने धुर्टा से कहा गाओं के बाहर वाले कुएं पर यह सुनते ही सबके दिल बैठने लगे गाओं के कुएं पर वो भी आधी रात को मोहन की दादी ने कहा क्या तुम रतिया लुहार के बारे में नहीं जानते जिसे भूत ने मार डाला था जानता हूं जानता हूं पर मैं भूतों को नहीं मानता उसके मरने का कोई और कारण रहा होगा प्रताप ने धृटा से जवाब दिया सबके समझाने पर भी प्रताप ना माना तो मोहन डरते डरते अपने पिता के साथ चल दिया पिता के हाथ में टौर्च थी दोनों गली से बाहर आये और कुवे की ओर चल पड़े कुछी देर में वे कुवे पर जा पहुँचे प्रताप ने इधर उधर तौर्च का प्रकाश फैका और मोहन से बोला बताओ कहां है भूत बेटा कोई भूत भूत नहीं होता केवल मन का ब्रह्म और डर होता है भै ही भूत बन जाता है एका एक कुवे से कबूतरों के फड़फडाने और पानी में कुछ गिरने की आवाजे आई मोहन डर कर बोला पापा भूत कुवे के भीतर है प्रताप ने कुवे में टॉर्च का प्रकाश करके दिखाया वहां कुछ नहीं था बस कबूतर थे जोड जोड से फड़ फड़ा कर उड़ रहे थे उन्हें देखकर मोहन ने चैन की सास ली उसके मन का भै कुछ कम हुआ अब पिता और पुतर कुछ देर के लिए कुवे पर बैट गए पिता ने पुतर को समझाया बेता व्यक्ति को अपने मन में किसी भी प्रकार का भै नहीं बिठाना चाहिए भै ही भूत होता है वह रतिया लुहार भूत से नहीं बलकि भै से मरा था देखो हमने भै को नहीं माना क्या हम मरे क्या हमें कोई भूत दिखा नहीं दिखाना दिखता भी कैसे भूत तो होता ही नहीं है उसे तो मनुष्य अपने भै और अपनी कल्पना से बनाता है क्या तुम अब भी भूत और उसके भै को मानते हो मोहन ने निडर होकर उत्तर दिया नहीं पापा भय का बूत होता है मैं किसी बूत से नहीं दरता और ना ही कभी दरूँगा शाबाश मेरे बहादुर बेटे उसके बाद पिता और पुत्र दोनों हसने लगे उस दिन के बाद अंधेरा होने पर मोहन कहीं भी जाने आने से नहीं दरा वह निडर, सैनिक और महंती किसान का सचा बेटा बन गया